गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो? मैं स्मिता मैम, आपकी हिंदी टीचर। तो बच्चों, हमने पिछली तासिका में आ की मात्रा के शब्दों के बारे में जानकारी ली थी। तो बच्चों, आज हम उसके बारे में प्रश्नोत्तर देखेंगे। तो चलो बच्चों, प्रश्नोत्तर के बारे में जानकारी लेंगे। प्रश्न पहला, एक शब्द में उत्तर दो। आसमान में कौन छाया? हाँ बताओ, हमने पिछली तासिका में कविता में देखी थी ना? तो आसमान में बादल छाया। कैसा सावन आया? प्रश्न दूसरा, कैसा सावन आया? मन भावन। तीसरा प्रश्न, सुबह हुई तो क्या नहीं चमका? क्या नहीं चमका सुबह? सूरज, सूर्य। उसका जवाब है सूरज, सूर्य। चौथा प्रश्न, किनकी टिमटिम गायब थी? किनकी टिमटिम गायब थी? तो उसका जवाब है तारों की। तो प्रश्न पहला समझ में आ गया। आप देखेंगे, कविता की पंक्तियां पूरी करो। प्रश्न दूसरा है, कविताओं की पंक्तियां पूरी करो। डैश डैश पर बादल आया, गरज डैश ग, ग कर कर बरसाया। तो उसका जवाब है आसमान पर बादल छाया, गरज गरज कर जल बरसाया। दूसरा सवाल, रात हुई तो डैश डैश न दम दमका, डैश डैश की टिमटिम भी गायब। तो उसका जवाब है रात हुई तो चांद न दमका, तारों की टिमटिम भी गायब। तो बच्चों, आपको ये दो प्रश्न है ना, ये दो प्रश्न आपको हिंदी सी डब्ल्यू में लिखना है। तो बच्चों, मैंने आपको जैसे कहा था कि प्रश्न पहला और प्रश्न दूसरा आपको आपके हिंदी सी डब्ल्यू में लिखना है। अब देखो, प्रश्न तीन से हमें क्या करना है, हमारी हिंदी जो पाठ्य पुस्तिका है ना, आपको उसमें ही उसके जवाब लिखने हैं। तो देखो, मैं आपको दिखा रही हूँ कि देखो मैंने कैसे लिखा है हिंदी टेक्स्ट बुक में ही। तो चलो हिंदी टेक्स्ट बुक में से हम प्रश्न तीसरा शुरू करेंगे। चित्र का नाम बोलो और लिखो। हमें क्या करना है, वो चित्र का नाम बोलना है और हमें नीचे लिखना है। देखो मैंने जैसे लिखा है। पहला चित्र है आटा। किसका चित्र है पहला? आटा। अ को आ की मात्रा आ, ट को आ की मात्रा टा, आटा। दूसरा अ ना ना स, किसका चित्र है ये? अनानास का चित्र है। तीसरा हल। चौथा कान। पांचवा टमाटर।
और लास्ट है आग। तो समझ में आ गए आपको इन सारे चित्रों के नाम? तो देखो बच्चों, अभी चौथा सवाल कौन सा है? पढ़ो और अंतर समझो। तो क्या करना है हमें? पहले जो दिख रहे ना शब्द, वो पढ़ना है और हमें समझ के लेना है, उससे हम और कौन से शब्द बना सकते हैं। तो देखो, जल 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 को हमने, ज को हमने आ की मात्रा लगाया और लिखा तो जाल हुआ ना। और दूसरा देखो, जल, ज को आ की मात्रा और ल को आ की मात्रा लगाया तो क्या हुआ? जाला। तो देखो हमें अंतर समझ में आ गया, जल, जाल, जाला। तो देखो बच्चों, अभी हमें ऐसे ही लिखना है। देखो, बल, बाल, बाला। आगे देखो, कल, काल, काला। सर, सार, सारा। तल, ताल, ताला। तो आपको समझ में आ गया अंतर? मैं और एक बार बताती हूँ, देखिए, जल, जाल, जाला। बल, बाल, बाला। कल, काल, काला। सर, सार, सारा। तल, ताल, ताला। समझ में आ गया? अब पांचवा सवाल, चित्र पहचान कर नाम लिखिए। तो देखो और एक बार चित्र है और हमें उसका नाम लिखना है। पहले वाला चित्र है आम, दूसरा वाला चित्र है आग और तीसरा वाला चित्र है पटारा। हम्म, समझ में आ गया? तो देखो प्रश्न छवा, दिए गए शब्दों में से अ और आ की मात्रा वाले शब्दों को अलग अलग करके लिखिए। तो देखो बॉक्स में दोनों शब्द है, अ के और आ के मात्रा के दोनों शब्द है। हमें क्या करना है? अलग अलग करके लिखना है। तो देखिए अ के मात्रा में कौन कौन शब्द आते हैं? कमल, नयन, अचकन, अक्षर, अजगर। ये सारे शब्द कौन से हैं? अ की मात्रा के। अब आ की मात्रा के शब्द देखिए, हलवा कौन सा है? हलवा। उसके बाद आएगा नाम, उसके बाद आएगा दानव, उसके बाद आएगा बकरा, उसके बाद आएगा घड़ा, उसके बाद आएगा बाजा, हवा और नाव। समझ में आ गया आपको? अ की मात्रा और आ की मात्रा हमने अलग अलग करके कैसे लिखे हैं।
तो देखिए बच्चों, सातवां सवाल कौन सा है? चित्रों को उनके नाम से मिलाइए, मतलब मैच the pairs. पहला चित्र कौन सा है? झरना। तो यहाँ पे झरने से शब्दों को मिलाना है। दूसरा है मटका। मटका कहाँ पे देखना है? मटका शब्द को उस चित्र के साम, सामने हमें मिलाना है। गन्ना मतलब शुगर केन, वो शब्द गन्ना शब्द यहाँ पे है और वो चित्र कहाँ पे है? हाँ, वहाँ पे हमें मिलाना है। जहाज, उसको उसके चित्र के सामने मिलाना है। गाय, गाय का चित्र तो सामने ही है तो हमें उसे मिलाना है। उसके बाद है तबला, तबला का भी चित्र सामने ही है तो हमें उस चित्र के सामने मिलाना है। आठवां सवाल, दिए गए वर्णों में एक वर्ण जुड़ाकर शब्द लिखिए। मतलब देखिए, एक यहाँ पे एक वर्ण हमें जोड़कर लिखना है, एक वर्ण दिया है तो हमें उसके आगे एक वर्ण जोड़कर लिखना है। देखिए का, उसको हमने म मिलाकर क्या बनाया है? काम। तो देखो यहाँ पे बा है, बा को हमने क्या मिलाकर लगाया है? जा, बाजा। यहाँ पे चा है तो हमने चा को और एक चा मिलाकर दिया लिखा है, चाचा। तो देखो रा को हमने म जोड़ा है तो क्या हो गया? राम। आ को हमने म जोड़ा है तो क्या हो गया? आम। गा को हमने य जोड़ा है तो क्या हो गया? गाय। समझ में आ गया? तो बच्चों आगे का और आखिरी सवाल है, चित्र को पूरा करो और उसमें क्या करना है? हमें रंग भरना है। तो इस चित्र को आपको पूरा करना है और आपको उसमें क्या करना है? रंग भरना है। और ये चित्र किसका है? आप सबका पसंदीदा, आप सबका फेवरेट आम, आम का चित्र है। इस चित्र को पूरा करना है और उसमें रंग भरना है। तो बच्चों आपको आ की मात्रा के प्रश्न उत्तर समझ में आ गए? तो मैंने आपको क्या कहा है? प्रश्न पहला और प्रश्न दूसरा, मतलब एक शब्द में उत्तर दो और कविता की पंक्तियां पूरी करो। ये दो क्वेश्चन ही आपको आपके हिंदी नोटबुक में लिखना है और बाकी के सारे क्वेश्चन आपको आपके हिंदी टेक्स्ट बुक में ही लिखना है। तो बच्चों आपको आ की मात्रा और आ की मात्रा के प्रश्नोत्तर समझ में आ गए ना? तो आप जब राइटिंग करोगे तो अच्छे अच्छे सुंदर सुंदर हैंड राइटिंग में आपको लिखना है। तो चलो बच्चों, हम अगली तासिका में और एक नई मात्रा के बारे में जानकारी लेंगे। Okay, bye, thank you.